जैहिन दोस्तो वेलकम टू कारिसपार स्वागत है एक और वीडियो में दोस्तो अगर इंडिया में सबसे फेवरेट हैच बैक का नाम लिया जाए ना तो कौन सी कार का नाम आता है सामने मेरे सामने आता है जमाग में सिर्फ मारूती की स्विफ्ट का दोस्तो इंडिया की सब से फेवरेट हैच बैक है चाहिए कोई सा भी वेरियंट आ गया कितने भी मॉडल आ गया इसके दोस्तों सब दड़ले से बिकते जा और ऐसा नहीं पिछले 20 साल से सब कुछ आसा नहीं से मतलब स्विफ्ट के नाम पर जो भी आ रहा है सब कुछ बिकता जा रहा है तो आज फाइनली सामने है स्विफ्ट का LXI वेरियंट मतलब बेस वेरियंट अगर स्विफ्ट की सुरुवात कही जाए न दोस्तों तो पैट्रॉल में LXI वेरियंट से ही स्विफ्ट की सुरुवात हो जाती है ठीक है तो सबसे पहले बात करेंगे कीमत कीमत कितनी होनी चाहिए य लाग 99,000 रुपे की आपको एक्सोरूम देखने के लिए मिलती है एंजिन है 1197 सीसी का फोर्सलेंटर एंजिन अगर एंजिन टाइप की बात करें तो के सीरीज डुवल जेट एंजिन आपको देखने के लिए मिलेगा उसके बाद 18.50 बीएसपी की पावर और 113 न्यूटन तो 1735 mm की चोड़ा ही मिलती है अगर उचाई की बात करें तो 1530 mm की आपको गाड़ी की उचाई देखने के लिए मिल जाती है वील बेसा गाड़ी का दोस्तो 2450 mm का और अगर ग्राउंड के लिए रैंस की बात करें तो 160 mm का आपको ग्राउंड के लिए रैंस देखने के इंडिकेटर यूनिट भी यहां मिल जाती है बेस वेरियंट है दोस्तों फॉग लाइट का मतलब बनता ही नहीं है उसके बाद देखिए फ्रंट ग्रिल कुछ ऐसी मिलने वाली है मैंट बिलैक फिनेस में हैं लेकिन सामने फ्रंट पर जो यह है क्रोम की लाइनिंग यह बेस स कि बात करें तो यह कि बात करें तो यहां पर आपको दएक सोपैसा टसी की प्रफा hilarious yan trump के साथ 14 चुछ पर यहां दिके डही लिये रियर डोर को ऑपन करने के लिए सबसे पहले शेब रोले बीट के अंदर ये फीचर आया था उसके बाद दोस्तों यहां पर इंडिया में कही गाड़ियों के अंदर आ गया उपर बात करें तो एंटी ना कुछ ऐसा आपको देखने के लिए मिल जाता है पीछे की तरफ देखें तो हाई माउंट इस्ट इंडिकेटर मिल जाते हैं तो यह है कुछ इसका बाहर का प्रोफाइल उस तरफ चलके फ्यूल टैंक की बात और कर लेते हैं तो फ्यूल टैंक दोस्तों आपको इसमें 37 मतलब 37 लीटर का फ्यूल टैंक आपको देखने के लिए मिलने वाला है ठीक है उसके बाद अंदर चल देती और यहां पर पावर विंडो देती तो अच्छा होता उसके बाद डॉर भी मैड वलैक फिनेस में मिल जाएंगे ठीक है यहां पर बॉटल होल्डर मिल जाता है यहां पर मैं पॉकेट ऐसी मिल जाती है ओपर से यहां जो डंडी जैसी आती है वो भी नहीं दी कंपनी करना है उसके बात करें तो यहां पर फिकस्ट हैंड रेस्ट देखने के लिए मिल जाएंगे के चारो ही सीतों के अंदर कुछ निंग की बात करें तो यहां पर फैब्रेग वर depreci ड्र 워 में देखने के लिए मिलेंगा लेकिन सीटिंग सायज में कोई चेंज नहीं है वह ऐस मिलता है लेकिन बेस वेरियंट में जो इंस्ट्रुमेंट क्लस्टर है न वो दोस्तों यहां पर आपको छोटा वाल सा और सिंगल यूनिट इस तरीके से मिलने वाली है जिसमें आपको सिर्फ स्पीडो मीटर दिखाई देगा ठीक है बागी यहां पर आपको इंडिकेटर एस इवेंट यहां पर ऐसे मिलेंगे हेजाट का बटन यहां पर मिल जाता है और यहां पर देखें तो यहां पर आपको जो है कोई भी कैसा भी इंफुटेंवेंट सिस्टम नहीं मिलेगा ना ही कोई स्पीकर मिलेगा यहां पर एसी की बात करें तो यहां मैनुली ऑपेटे नहीं मिलेगा फार्किंग वेग भी दोस्तो साधा सिंपल पूरा ब्लैक में देखने के लिए मिलेगा उसके बाद देखिए यहाँ पर इस तरीके से मिल जाती है तो यहाँ पर माइक के ऑप्सन के लिए जगे पहले से दी गई है साधा सिंपल आपको IRVM मिलेगा पैसेंजर साइट में भी संसेट के अंदर वैनिटी मिरर नहीं मिलेगा उसके बाद यहां देखें ग्रैब हैंडल तो कुछ ऐसा साधा सिंपल ग्रैब हैंडल देखने के लिए मिल जाता है तो दोस्तों यह है इसका बाटल हॉल्डर दोर हैंडल मिली जाता है कुछ इस तरीके से देखें सीटिंग एड़ेस्ट नहीं है कोई बात नहीं लेकिन फिक्स्ट जरूर दे रखें यह अच्छी चीज़ है लेकिन आल्टो के अलक्साइब इनियेट में नहीं आते हैं तो वहां यह कमी खलती है उसक आपको जैसे टू पॉइंट मिलती है तो वह मिली रही है अब बात करेंगे पीछे इस पेस की मतलब बूट मैं आपको कितना इस पेस देखने के लिए मिलेगा तो चलते हैं बूट की तरफ करते हैं बूट को ओपन बूट को ओपन करने के लिए दोस्तों यहां से यह देखिए 260 लीटर का boot space आपको देखने के लिए मिलता है गाड़ी के अंदर दूसरी चीज यह जो seat है न यह आपको जो है पूरी 100% अगर चाहो तो split हो जाती है उस तरफ पतलब fold हो जाएगी ठीक है उसके बाद देखें यहां पर तो यहां पर एक बहुत अच्छी चीज है कि यहां पूरा cover करके दिया गया है well maintained है यहां पर एक हुक मिल जाता है और इस तरफ देखिए jack वगेरा रखने के लिए आपको एक इस तरीके से holder मिल जाएगा जिसके अंदर आपको jack वगेरा सब कुछ आता है अच्छे से मिल जाता है यहां पर अगर spare wheel को देखें तो spare wheel के size में अगर देखना चाहें एक सो पैसे टसी आर चोट है कोई कटोती नहीं कही जो same आता है वहीं आपको मिलने वाला है उसके बाद देखें टेल गेट तो टेल गेट को दोस्तों अच्छे से कवर किया गया है प्लास्टिक सीट लगी हुई है और काफी सही भी लग रही है दोस्तों मतलब कोई वायरिक वगरा दिखाई नहीं दे रही है भी नाध धन आध गया है तो कर देते हैं इसको बूट गो बंद ये लेजिए तो अब चलते हैं फ्रंट में हैं दोस्तों इसका इंजन भे और देख लेते हैं दोस्तों अेंगन दोस्तों अच्छ Saying Peace यह काफी सही है दोस्तों यह जो सीट है ना यह जो है साउंड और वाइब्रेशन वगेरा को कम करती है उसके बाद देखिए अंदर की तरफ भी आप देख सकते हैं यह शीट उस तरफ भी लगी हुई है अच्छे से ठीक है तो यह है कुछ इस तरीके का सेट अप और के 15 सीरी इसका डूल जेट इंजन ठीक है कर देता हूं मैं इसे बंद ठीक है तो यह थी दोस्तों स्विफ्ट के बेस वेरियंट एलकस आईगी वीडियो अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना और चैनल पर पहली बार आई हो तो चैनल को सस्क्राइब जरू करना मिलते हैं क इसी नेक्स्ट वीडियो में